हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और आज के वीडियो में आपके सामने है मारुति की तरफ से जबरदस्त सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी यानी कि Maruti Brezza. और ये Maruti Brezza का base model है, लेकिन भाई ओनर का जो शौक है, जो इच्छा है, जो चाह है, उसने इस गाड़ी को कहीं ना कहीं Top Model की कैटेगरी में लाके खड़ा कर दिया है। इतनी जो accessories हैं वो इन्होंने इस गाड़ी में लगवा दी हैं, कुछ शोरूम से, कुछ बाहर से, और कितने खर्चे में ये गाड़ी बेस से Top Model बनी है वो सारी जो चीज़ें हैं वो आज आपको बताने वाला हूं। एक एक करके देखेंगे कि क्या-क्या accessories इस गाड़ी में लगी है और किस एसेसरी के कितने पैसे इनको देने पड़े हैं। फ्रंट से शुरू करें तो सबसे ऊपर जो ब्रेजा की बैजिंग है वो यहाँ पे लगाई गई है। उसके बाद मेन ग्रिल पे जो क्रोम फिनिश है वो यहाँ पे लगी है, क्योंकि ये क्रोम फिनिश गाड़ी के साथ नहीं आती है। बम्पर प्रोटेक्टर भी यहाँ पे एड ऑन किया गया है और जो फोग लैंप है वो base model में नहीं मिलते हैं और गार्निश भी एड ऑन की गई है। जो prices हैं सारी accessories के वो आप नीचे स्क्रीन पे देख सकते हैं। स्किड प्लेट भी गाड़ी में एड ऑन की गई है और सारी चीजें लगने के बाद जो फ्रंट लुक है Maruti Brezza के base model का वो आप यहां से क्लियरली देख सकते हैं। अब शौक बड़ी चीज है, उसमें आदमी खूब पैसा खर्च करता है। क्यों? क्योंकि उसको लगता है कि वो सब लगाने से उसकी जो गाड़ी है वो भाई जबरदस्त लगती है, अच्छी लगती है। सबकी अलग-अलग रिक्वायरमेंट्स हैं, सोच अलग है, कोई लगवाता है कोई नहीं लगवाता। तो अगर आप भी अपनी गाड़ी में ये सारी चीजें लगवाना चाहते हैं तो आराम से भाई लगवा सकते हैं। एलोय व्हील्स यहाँ पे लगे हैं मारुति के ओरिजिनल जेन्युइन चालीस हजार रुपए के, तो ये चीज आप लगवा सकते हैं जो कि Top Model की जो फील है वो कहीं ना कहीं गाड़ी को दे देती है। व्हील आर्क क्लेडिंग यहाँ पे एज accessories लगी है, साइड मोल्डिंग भी एज accessories लगाई गई है और जो साइड स्टेपर है उसके लगते ही भाई एसयूवी वाली जो फील है वो कहीं ना कहीं गाड़ी में आती है। ये भी ओरिजिनल शोरूम से लगी है। 200 एम एम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो ब्रेजा में जबरदस्त मिलती है, तो उस हिसाब से लोग इस गाड़ी को जबरदस्त पसंद करते हैं। साइड लुक अगर देखें तो वो भी भाई जबरदस्त यहाँ पे है। अब एक बार जो साइड लुक है गाड़ी का प्रॉपर वो आपको यहाँ से दिखा देता हूँ कि सारी accessories लगने के बाद अगर हम साइड से इस गाड़ी को देखते हैं तो क्या लुक आती है। और मेरे हिसाब से कोई नहीं बता सकता साइड से देख के कि ये base model है या फिर Top Model है। क्रोम फिनिश के जो डोर हैंडल्स हैं वो भी ऐड किए गए हैं। जो दरवाजे पे पॉपअप्स लगे हैं वो आउटसाइड से फिट यहाँ पे हुए हैं। विंडो क्रोम गार्निश शोरूम से ओरिजिनल यहाँ पे लगी है, जो कि भाई जबरदस्त लुक कहीं ना कहीं गाड़ी को दे देती है। जो डोर वाइजर्स हैं वो भी ओरिजिनल शोरूम से यहाँ पे लगे हैं। और खास बात की जो रूफ रेल्स हैं वो भी शोरूम से गाड़ी में फिट कराई गई है। यानी कि मोस्टली जो चीजें हैं वो मारुति की genuine accessories हैं। अगर आप भी चाहें तो गारंटी वारंटी के साथ में अपनी गाड़ी में इंस्टॉल करा सकते हैं। अब इस गाड़ी का साइड और रियर का जो कंबाइन लुक है वो अगर आप देखें तो यहां से भी बिल्कुल अलग जो फील है, अलग जो लुक है वो गाड़ी की आती है और बिल्कुल नहीं लगता कि ये गाड़ी का base model यानी कि lxi है। रियर स्किड प्लेट भी गाड़ी में एज accessories यहाँ पे लगाई गई है। चार पार्किंग सेंसर्स, रिफ्लेक्टर्स वो स्टैंडर्ड आपको मिलते हैं। और ये जो बूट गार्निश है ये भी गाड़ी में लगी है।
डोर गार्निश भी गाड़ी में ऐड की गई है और ये भाई ओनर का शौक है, स्मार्ट हाइब्रिड और जो जेड एक्स आई की बैजिंग है वो भी उन्होंने यहाँ पे लगवा डाली है। खैर अपनी अपनी पसंद है, कोई कुछ भी गाड़ी पे लगवा सकता है। जो रियर गार्निश है नंबर प्लेट एप्लिक की वो भी यहाँ पे एड ऑन की गई है। Rear wiper, rear defogger base model में नहीं मिलते हैं और वो यहाँ पे इंस्टॉल भी नहीं कराए गए हैं। अब अपनी अपनी सोच है, ज़रूरत है कौन क्या ऐड कराना चाहता है, लेकिन स्पॉइलर जो गार्निश है वो यहाँ पे ज़रूर ऐड कराई गई है, बाहर से लगी है लेकिन देखने में थोड़ी सी अलग और यूनिक ज़रूर यहाँ पे लगती है। शार्क फिन एंटीना स्टैंडर्ड आपको मिलता है, यानी कि Maruti Brezza अपने आप में वैसे ही ज़बरदस्त गाड़ी है और इतनी सारी एसेसरीज लगने के बाद जो लुक है वो आपको कैसी लगी नहीं लगी वो आप कमेंट करके बता सकते हैं। चाबी की बात करें तो चाबी का जो कवर है वो भी यहाँ पे लगाया गया है क्योंकि उससे थोड़ी सी हैवी चाबी कहीं ना कहीं फील होती है। अब देखते हैं गाड़ी के अंदर कि वहाँ पे क्या कुछ लगवाया गया है, कितने पैसे का लगवाया गया है। तो सबसे पहले जो ओरिजिनल सनशेड्स हैं वो यहाँ पे ऐड किए गए हैं। उसके अलावा दरवाजे पे कोई ऐसी चीज़ यहाँ पे एक्स्ट्रा ऐड ऑन नहीं की गई है। अंदर चलें उससे पहले साइड स्टेपर की जो ऊपर की साइड से लुक है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त जो लुक है वो साइड स्टेप की आती है। इल्यूमिनेशन लाइट के साथ में जो स्कप प्लेट है वो यहाँ पे शोरूम से ही ऐड ऑन की गई है। थ्री डी मैट्स भी शोरूम से ही यहाँ पे लगे हैं और जो सीट कवर्स हैं वो भी शोरूम से ही गाड़ी में यहाँ पे लगे हुए हैं। अगर आपको भी ये सारी चीज़ें पसंद आती है तो आप अपनी गाड़ी में लगवा सकते हैं, अदरवाइज़ पैसा आपका है, चॉइस भी आपकी ही है। डैशबोर्ड की जो लुक है वो भी आप बेस मॉडल के देख सकते हैं क्योंकि बेस मॉडल में स्टीरियो नहीं आता है, यहाँ पे जो स्टीरियो है वो भी लगवाया गया है। जो फॉग लैंप्स गाड़ी में ऐड किए हैं उसका जो कंट्रोल है वो यही लाइट के कंट्रोल और पेट्रोल सीएनजी के कन्वर्टिंग बटन के पास ही ड्राइवर के राइट साइड में दे दिया गया है। स्टीयरिंग पे आए तो जो स्टीयरिंग कवर है वो भी गाड़ी में शोरूम से लगवाया गया है और साइड में ग्रिपर जो है वो भाई बाहर से यहाँ पे फिट कराया गया है। अब कुछ एसेसरीज शोरूम की हैं, कुछ आउटसाइड की हैं, लेकिन जो प्राइस है वो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। जो स्टीरियो है वो भी आउटसाइड फिटेड यहाँ पे है, कंपनी फिटेड नहीं है। तो निप्पॉन का जो स्टीरियो है वो गाड़ी में है, चार स्पीकर के साथ में Android Auto, Apple CarPlay, USB, Bluetooth आदि से सिस्टम को आप कनेक्ट कर सकते हैं। पूरा एंड्रॉयड है तो सारी जो चीज़ें हैं एंड्रॉयड की वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और निप्पॉन कंपनी का जो स्टीरियो है वो भी काफ़ी अच्छा गाड़ी के लिए आप मान सकते हैं। और जो गियर लीवर का कवर है वो भी एड ऑन कराया गया है। कोन वगैरह रखने के लिए जो ये बॉक्स है वो यहाँ पे ऐड किया गया है। और सबसे बड़ी बात, जो सेंटर आर्मरेस्ट है वो भी गाड़ी में यहाँ पे जेन्युइन इंस्टॉल कराया गया है, जो कि स्टोरेज के साथ में आता है। साथ ही साथ आप इसको स्लाइड भी कर सकते हैं, जितनी रिक्वायरमेंट आपको हो अपना हाथ आगे पीछे रखने की, उसी हिसाब से आप इसको स्लाइड भी कर सकते हैं।
और ये जो नॉन स्लिपरी प्लेट यहाँ पे लगी है, वो आउटसाइड से लगाई गई है। Manually adjustable day night IRVM आपको स्टैंडर्ड मिलता है, लेकिन बेस मॉडल में वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। ये जो वैनिटी मिरर है, ये Top Model का यहाँ पे इंस्टॉल कराया गया है, वो भी आउटसाइड से यहाँ पे लगाया गया है। बाकी फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स वगैरह आपको गाड़ी में मिलते ही हैं। हेडरूम का कोई ऐसा इश्यू Maruti Brezza में आपको नहीं होता है। आगे आए तो ये जो फोन होल्डर है, ये भी आउटसाइड से यहाँ पे लगाया गया है। इसकी भी कई बार आदमी को ज़रूरत पड़ जाती है, कोई वीडियो रिकॉर्ड करना है या मैप वगैरह देखना है तो उसमें काम आ सकता है। रियर में देखें तो रियर में भी जो सनसेट्स हैं वो यहाँ पे गाड़ी में एड ऑन कराए गए हैं। उसके अलावा दरवाजे पे कुछ भी ऐसा एड ऑन नहीं कराया गया है। पीछे भी जो स्कप प्लेट है वो एड ऑन कराई गई है। मैट आप यहाँ पे देख सकते हैं और सीट कवर की जो लुक है वो यहाँ से प्रॉपर आप देख सकते हैं। ड्राइवर और को ड्राइवर सीट के पीछे ये जो कैरिंग हुक है वो यहाँ पे लगाए गए हैं, लेकिन ओनर ने यहाँ पे जो रियर हेडरेस्ट हैं वो अभी तक गाड़ी में नहीं लगवाए हैं। बैठ के देखें कि जो चार्जिंग पॉइंट है Top Model के जैसे वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि इस हैंड रेस्ट में ही आपको फिट होके मिलते हैं। रियर एसी वेंट्स गाड़ी में मिल ही जाते हैं, वो कोई इशू आपके लिए नहीं होता है। यानी कि पीछे बैठने वालों के भी जो मजे हैं वो Maruti Brezza के बेस मॉडल से ही भाई शुरू हो जाते हैं। रियर सीट पे बैठने के बाद जो डैशबोर्ड की लुक है, एसेसरी वगैरह लगने के बाद वो आप यहाँ से Maruti Brezza के बेस मॉडल यानी कि LXI की देख सकते हैं। बूट देखें कि वहां पे क्या कुछ किया गया है, तो वहां पे मुझे ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। सिर्फ एक जो पिल्लो है वो यहाँ पे रखा हुआ है और कुछ ऐसा जो चेंज है वो यहाँ पे नहीं है। सीएनजी वेरिएंट में जो रियर पार्सल ट्रे है वो स्टैंडर्ड आपको कंपनी से ही मिलती है, यानी कि इतने पैसे लगाने के बाद जो लुक है वो Maruti Brezza की बिल्कुल चेंज यहाँ पे हो चुकी है। अब बात कर लेते हैं कि जो टोटल कॉस्टिंग है वो इस गाड़ी में कितनी आई है बेस टू टॉप कन्वर्ट करने के लिए। तो शोरूम से जो एसेसरीज लगी हैं वो टोटल लगी है एक लाख पाँच हजार आठ सौ पचास रुपए की, यानी कि अगर दो चार हजार का डिस्काउंट भी हम माने तो भी लगभग एक लाख रुपए की जो एसेसरीज हैं वो तो जेन्युइन मारुति की तरफ से लगी हैं। साथ ही साथ जो स्टीरियो और जो स्पीकर है और जो छोटी-छोटी कई सारी चीज़ें बाहर से लगी हैं उनको मिला के अगर मैं देखूं तो अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये की जो चीज़ें हैं वो बाहर से लगी है। वो आप अट्ठारह हज़ार की भी अगर माने और शोरूम की एक लाख या एक लाख दो हज़ार की माने तो लगभग एक लाख बीस हज़ार रुपये में Brezza base model top model में कन्वर्ट हो चुकी है। जो मूड लाइटनिंग वगैरह है वो भी यहाँ पे है। तो एक लाख बीस हज़ार में भाई इस गाड़ी को बेस से टॉप आप बना सकते हैं। और अगर आपको ये एसेसरीज पसंद आई है, आप भी लेना चाहते हैं तो पटौदी शोरूम का जो नंबर है वो आपके सामने है। आपको अपनी ज़रूरत के हिसाब से अगर कुछ लगवाना हो तो आप भी अपनी गाड़ी में लगवा सकते हैं। तो भाई यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।